हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Asan Life में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Skin Care के बारे में कि गर्मियों में हम अपने चेहरे की देखभाल कैसे करें। दोस्तों, अगर आपकी त्वचा सांवली है तो उसे निखारने के लिए और उसमें आश्चर्यजनक बदलाव लाने के लिए हमें केले के गूदे को पेस्ट बनाकर उसे हमें स्किन की मसाज करनी चाहिए। इससे हमारे स्किन में बहुत ज़्यादा निखार आ जाएगा। दोस्तों, नंबर दो पर अगर चेहरे की त्वचा शीत ऋतु में शुष्क हो गई है तो आप चेहरे की त्वचा पर मलाई में चंद बूंदे नींबू के रस की मिलाकर उससे अपने चेहरे की मसाज करें। इससे आपके स्किन पे ग्लो भी आएगा और निखार भी आएगा। नंबर तीन में आप कच्चे दूध में शहद मिक्स करके चेहरे पर लगाएं। इसके प्रयोग से चेहरे की त्वचा में बहुत ज़्यादा निखार आ जाएगा और आपकी स्किन एकदम से क्लियर हो जाएगी। नंबर पाँच पर दोस्तों आप चीकू का इस्तेमाल कर सकते हैं। चीकू का गूदा पैक की भांति चेहरे पर लगभग 20 मिनट तक लगाएं, सूखने पर मलकर उतार लें। इसके प्रयोग से त्वचा की रंगत में काफ़ी निखार आता है। नंबर पाँच पे आप टमाटर के रस में गाजर का रस मिलाकर चेहरे की त्वचा पर लगा सकते हैं। इसके प्रयोग से त्वचा की रंगत में बहुत ही ज़्यादा चमक आएगी और निखार आएगा। नंबर छः पर दोस्तों रात भर पानी में भीगे बादाम को पीस लें और इन बादामों के पीसे हुए पेस्ट में गुलाब जल मिलाकर चेहरे पर लगाएं। इसके नियमित प्रयोग से त्वचा के को पोषण तो मिलता ही है और साथ में आपकी त्वचा में बहुत ज़्यादा निखार आ जाता है। नंबर सात पर दोस्तों आँखों के आसपास की झुर्रियाँ और काले घेरों को ख़त्म करने के लिए खीरे का रस पीसें, बादामों में मिला लें और उस पेस्ट को आँखों के आसपास लगाएं। इसके प्रयोग से काले घेरे और झुर्रियाँ की समस्या आपकी कम हो जाएगी और आपकी स्किन एकदम क्लियर हो जाएगी और डार्क सर्कल भी ख़त्म हो जाएंगे। दोस्तों I hope आपको ये सारे टिप्स अच्छे लगेंगे और आप इनको अपनाएंगे। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और आगे की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। Thank you दोस्तों।